नमस्कार, जय हिंद, जय bihar. मैं हूं आप सबका दोस्त वकील सह पत्रकार एस के पंकज। दशहरा का समय है और हम सभी अपनी अपनी माओं के साथ, अपने अपने घर के बच्चों के साथ दशहरा का त्यौहार मना रहे हैं। आज नवमी प्लस दशमी हो भी गया, माता के विदाई का समय भी आ गया। लेकिन bihar में चर्चा का विषय बना हुआ है कि एक माँ आज भी पर्व के समय, त्यौहार के समय अपने बेटे का, अपने लाल का इंतजार कर रही है। वो लाल कोई और नहीं बल्कि सन ऑफ bihar Manish Kashyap है। दिवाली भी आने वाली है और जाहिर सी बात है कि हम सभी अपनी माओं के साथ घर का दीप जलाएंगे, अपने बच्चों के साथ पटाखे उड़ाएंगे। लेकिन क्या एक देशभक्त, एक साहसी और एक बहादुर पत्रकार की माँ को अपने निर्दोष बेटे के साथ दिवाली मनाने का, दिवाली के दीप जलाने का अधिकार नहीं है? क्या एक आर्मी जवान के पोते और आर्मी जवान के बेटे, खानदानी आर्मी जवान के बहादुर पत्रकार बेटे को इस बार दिवाली के समय अपनी माँ के साथ दीपक जलाने नहीं आना चाहिए? उसका घर भी जो है वो खुशियों की रोशनी से जगमग नहीं होना चाहिए? तमाम तरह के सवाल हैं। इसी बीच एक सवाल ये पनप रहा है कि क्या लोग मनीष कश्यप को भूल चुके हैं? मनीष कश्यप वही शख्स जिसने bihar की लड़ाई और bihar के गरीब मजदूरों की लड़ाई लड़ते हुए जो अभी बेऊर जेल में बंद है, कुछ दिनों तक वो मदुरई के जेल में बंद थे, अभी बेऊर जेल में वो बंद है। यहाँ के वकीलों ने संघर्ष करके उन्हें मदुरई से वापस bihar के जेल यानी बेऊर जेल ले आ लिया है। लेकिन अब वो बाहर कब आएंगे और क्या सच में bihar की जनता उनको भूल चुकी है? यही तमाम तरह के सवाल हैं। तो सबसे पहली बात तो ये कि bihar की जनता अपने बेटे को कभी नहीं भूल सकती है, इसलिए क्योंकि bihar की जनता जानती है ये वो बेटा है जो सोते जगते bihar के बारे में सोचता है। जितने लोग मनीष कश्यप से उनके पेशी के दौरान या जेल में जाकर के मिले, वो सब यही बताते हैं कि मनीष कश्यप कभी उनका हालचाल नहीं पूछते या अपना हालचाल नहीं बताते। बस वो सिर्फ और सिर्फ bihar के बारे में पूछते हैं, गरीब मजदूरों के बारे में पूछे, पूछते हैं, छात्र नौजवानों के बारे में पूछते हैं, मजलूमों के बारे में पूछते हैं, सड़क जो है या पुल पुलिये जो बन रहे हैं उनके बारे में वो पूछते नजर आते हैं। यानी पूरा पूरी उनका जीवन जो है वो bihar के लिए समर्पित है। ऐसे में उनके केस में क्या हुआ, इसी के लिए कई लोगों ने मैसेज किया, कई लोगों ने कॉल किया। दो केस में उनका बेल सिविल कोर्ट पटना से रिजेक्ट कर दिया गया। तो मैं बता दूं कि सभी मामलों में उनको बेल मिल चुका है। यानी तमिलनाडु के मामले में तो आप सब जानते ही हैं कि डिफॉल्ट बेल मिल चुका है। तमिलनाडु की पुलिस ने तमाम तरह के आरोप लगाए, लेकिन उन आरोपों की पुष्टि करने के लिए जो पर्याप्त एविडेंस होता, हो सकता था वो तमिलनाडु पुलिस अब तक नहीं जुटा पाई, जिसके कारण एक निश्चित समय अवधि के बाद में उनको अपने आप बेल मिल गया। छह के छह मामलों में डिफॉल्ट बेल मिल गया। पटना के दो मामले में उनको बेल मिल चुका है और दो मामले में सिविल कोर्ट से बेल रिजेक्ट हुआ है। एक बेतिया का जो मामला है उसमें बेल अभी तक नहीं हियरिंग हुई और बाकी के जो दो मामले हैं जो सिविल कोर्ट से बेल रिजेक्ट हुआ है, क्या उस बेल रिजेक्ट होने का मतलब ये समझा जाए कि मनीष कश्यप ट्रायल होने तक जेल में रहेंगे? तो कतई नहीं समझे इसका मतलब, क्योंकि सिविल कोर्ट से सामान्य तौर पर जब क्रिमिनल एंटीसीडेंट्स ज़्यादा होते हैं तो बेल रिजेक्ट हो जाता है और जब पर्याप्त अवधि जेल की पूरी हो जाएगी, जुडिशियल कस्टडी की का जो समय हो है वो जब पूरा हो जाएगा तो उसके बाद में पटना हाई कोर्ट से बेल मिलेगा, यानी हाई कोर्ट से, यानी ऑनरेबल हाई कोर्ट से बेल मिलेगा। एक न्यायिक प्रक्रिया का हिस्सा है कि दलील तो वकील साहब लोग पूरा देते हैं, लेकिन कुछ सेक्शंस ऐसे होते हैं जिसमें लोअर कोर्ट से बेल नहीं मिलता है।
तो उसी प्रक्रिया के तहत मनीष कश्यप को पटना सिविल कोर्ट से उनका दो केस का बेल रिजेक्ट हो गया और वेकेशन के बाद तुरंत बेल फ़ाइल होगा हाई कोर्ट में और जैसे ही वो बेल फ़ाइल होगा कि एक आध सप्ताह के अंदर ही बेल बेंच आजकल पटना हाई कोर्ट में, ऑनरेबल पटना हाई कोर्ट में बेल बेंच बैठ रहा है। तो बस एक आध सप्ताह के अंदर ही उस बेल की हियरिंग होगी और न्यायालय और न्यायपालिका पर पूरा उम्मीद और भरोसा है हम लोगों को कि ऑनरेबल पटना हाई कोर्ट से उन दो मामलों में भी बेल मिल जाएगा। तो दो मामले पटना और एक मामले बेतिया के बचे हुए हैं, बाकी लगभग छः दो आठ यानी छः प्लस दो आठ यानी लगभग आठ या नौ एग्जैक्ट, चूंकि वो <laughs> यहाँ स्थिति तो ये है कि जब तक हम लोग नंबर बताते हैं एक आध एफ I R की संख्या बढ़ जाती है। तो आठ नौ जो मामले हैं उनमें बेल मिल चुका है, एग्जैक्ट मैं फिगर नहीं बता रहा हूँ, लेकिन आठ नौ मामलों में उनको बेल मिल चुका है। दो या तीन मामलों में बेल मिलना अभी बाकी है। अगर बेतिया से भी रिजेक्ट होता है बेल तो उस मामले में भी ऑनरेबल हाई कोर्ट से बेल मिले पूरी उम्मीद है। न्यायपालिका पर और ऑनरेबल जजेज पर हम लोगों को पूरा भरोसा है। तो ये तीन मामले जो है वो अभी बचे हुए हैं, उसमें बेल मिलना बाकी है और एनएसए पर भी हियरिंग की तारीख जो है वो तय हो गई है। Madurai bench of high court में जो है उसकी हियरिंग हो गई। हाई कोर्ट ने जवाब तलब किया था bihar सरकार से, तमिलनाडु सरकार से और केंद्र सरकार से कि why NSA was imposed on Manish Kashyap, यानी मनीष कश्यप पर क्यों एनएसए लगा। अब उस जवाब देने का भी समय आ गया है और वो जो जवाब है वो जैसे ही जवाब आएगा उसके बाद मनीष कश्यप को वहां से भी एनएसए से भी मुक्ति मिल जाएगी। यानी अब वो समय आ गया है जब मनीष कश्यप हम लोगों के बीच बाहर होंगे। लेकिन ये न्यायिक प्रक्रिया है और ये सारी बातें हम लोग कर रहे हैं भरोसे के ऊपर। Bail can never be guaranteed. Trial में तो आप गारंटी ले सकते हैं, अगर आपके पास पर्याप्त सबूत है, साक्ष्य है, सब कुछ है तो आप गारंटी ले सकते हैं, लेकिन बेल की गारंटी नहीं होती है। तो इसलिए उस मामले में गारंटी लेकर के हम लोग नहीं कर सकते हैं। अब हमारे और हमारी और आपकी जिम्मेदारी क्या है? न्यायपालिका पर भरोसा है, पहले के केसेस के अनुसार, पहले के वर्डिक्ट्स के अनुसार, ऑनरेबल हाई कोर्ट से या सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के अनुसार हम कह तो सकते हैं कि मनीष कश्यप को बेल मिल जाएगा ऑनरेबल हाई कोर्ट से, लेकिन हम लोग जो कर सकते हैं वो ये कर सकते हैं कि हम लोग मनीष कश्यप को लोगों के दिल से नहीं निकलने दें और इसके लिए काम करना होगा। आप लोगों को याद होगा कि एक समय ऐसा आया था जब पंद्रह बीस दिनों के लिए मनीष कश्यप को सारे लोग भूल गए थे, ऐसा समय आया था। लेकिन उसके बाद पुजारी मीडिया वाले संजीत कुशवाहा और अनिकेत रंजन जी ने कमान संभाला और मनीष कश्यप को फिर जन जन तक पहुंचा दिया, यानी मनीष कश्यप को किसी को नहीं भूलने दिया। अब वही वक्त आ गया है, मैं फिर से अनिकेत रंजन जी से, पुजारी मीडिया वाले संजीत कुशवाहा जी से और डिजिटल मीडिया के तमाम पत्रकार बंधुओं से करबद्ध प्रार्थना करता हूं कि मनीष कश्यप मामले को एक बार और तेजी से उभारें, ताकि एक डेढ़ महीने में जो हम लोगों की उम्मीद है मनीष कश्यप के बाहर आने की, उसके पहले तक उनके नाम का दिया जो है वो जगमगाना चाहिए और जो उनके नाम के ढोल को फटने की बात कही जा रही है, उनके नाम का नगाड़ा चारों तरफ बजता रहे, उनके नाम का जो सिंघा होता है, उनके नाम की यानी विजय संगीत होता है, वो चारों तरफ गूंजता रहे लोगों के कानों तक। इसकी जिम्मेदारी अनिकेत रंजन जी की, पुजारी मीडिया वाले संजीत कुशवाहा जी की और तमाम डिजिटल मीडिया के सभी पत्रकार भाइयों को की है कि वो लोग मनीष कश्यप के मुद्दे को उठाए रखें, उस मुद्दे को जो है वो कभी डाउन नहीं होने दे। अनिकेत रंजन जी से मैं पुनः आग्रह करता हूं कि अनिकेत रंजन जी, आप एक बार और जो आपकी bihar जोड़ो यात्रा थी और जो आपने सत्याग्रह टू शुरू किया था, उस सत्याग्रह टू को पूरे जोश खरोश से अब की बार जिलावार नहीं बल्कि ब्लॉकवार, अनुमंडलवार मनीष कश्यप के लिए लोगों को जागरूक करिए, गांव-गांव में जाकर के जागरूक करिए। ये हमारी आपसे अपील और प्रार्थना है। आप सब लोग जानते हैं कि मैं सड़कों पर नहीं उतर सकता हूं, क्योंकि मैं उन्हीं क्रांतिवीरों का, उन्हीं क्रांतिकारियों का, उन्हीं पत्रकारों का और उन्हीं समाज सेवियों का केस अदालत में लड़ता हूं। तो प्रतिदिन कोई ना कोई तारीख रहती है, इसलिए मैं नहीं उतर सकता हूँ और मैं बहाना भी नहीं बना रहा हूँ। आप चाहें तो मैं, आप लोग आइए, मैं आप लोगों को सारा डिटेल्स दे दूंगा कि कितने क्रांतिकारियों का, कितने पत्रकारों का मैं केस देख रहा हूँ, केस लड़ रहा हूँ। तो मुझे जो है वो समय नहीं मिलता है, लेकिन अनिकेत रंजन जी भी बहुत व्यस्त हैं और आज वो बहुत पॉपुलर हैं, लेकिन फिर भी मैं उनसे हाथ जोड़ करके विनती करता हूँ, संजीत कुशवाहा भाई से भी जो है वो हाथ जोड़ करके विनती करता हूँ और तमाम डिजिटल मीडिया के सभी पत्रकार बंधुओं से विनती करता हूँ कि आप लोग मनीष कश्यप के मामले को एक बार और ऊंचे आसमान तक पहुँचा दीजिए, ताकि मनीष कश्यप की गाथा जो है, मनीष कश्यप की कहानी जो है वो जन जन तक और बच्चे बच्चे तक पहुँच जाए। जय हिंद, जय bihar।